नमस्कार, मैं हूं प्रवीण परमार और इस समय आप देख रहे हैं Radio Veritas Asia के Hindi Service. कलीसियाई समाचारों में आप सभी का स्वागत है। आज के मुख्य समाचार इस प्रकार है। पोप फ्रांसिस ने कहा, केवल प्रेम ही मानव को आकर्षित और परिवर्तित करता है। धर्मगुरुओं द्वारा कोप 26 में जलवायु न्याय पर कार्रवाई का आग्रह। फ्रांसीसी कार्यकर्ताओं ने प्रवासियों की दुर्दशा पर प्रकाश डाला। बांग्लादेश के शरणार्थी शिविर पर हमले में सात लोगों की मौत। तख्ता पलट के बाद प्रदर्शनकारियों ने सेना को चुनौती दी। म्यांमार के कैथोलिकों से अपने देश के लिए आवाज़ उठाने की अपील। मध्य प्रदेश के कैथोलिक स्कूल में हिंदू मूर्ति स्थापित करने का आदेश। कार्डिनल के खिलाफ जांच में साजिश की आशंका। समलैंगिक विवाह पर भारतीय कानूनी लड़ाई। महामारी के दौरान मानवीय सेवाओं के लिए बेंगलुरु के पुरोहित को सम्मानित किया गया।
Radio Veritas Asia आपके लिए लेकर आए हैं RVA mobile app. RVA mobile app पर हमारे विभिन्न प्रकार के कार्यक्रमों का लाभ लें। हमसे जुड़ें और एशियाई ईसाइयत की आवाज़ का हिस्सा बने। आज ही ऐप स्टोर एवं प्ले स्टोर से RVA मोबाइल ऐप डाउनलोड करें।
अब जानते हैं समाचार विस्तार से। पोप फ्रांसिस ने कहा, केवल प्रेम ही मानव को आकर्षित और परिवर्तित करता है। संत पिता फ्रांसिस ने अपने बुधवारी आम दर्शन समारोह में गलातियों के नाम संत पौलुस के पत्र पर धर्म शिक्षा माला जारी रखते हुए ईश्वर की खोज करने का आह्वान किया। साथ ही उन्होंने पवित्र आत्मा के वरदानों की चर्चा की। वे गलातियों को इस बात की याद दिलाते हैं कि उनकी मुक्ति और विश्वास का आधार यीशु क्रिस्त की मृत्यु और पुनरुत्थान है, क्योंकि वे इस परीक्षा में पड़ गए थे कि उनकी धार्मिकता का आधार संहिता के नियमों और परंपराओं का अनुपालन करना है। वे क्रूस की सच्चाई को अपने सामने रखते हुए इस तथ्य को व्यक्त करते हैं। वे लिखते हैं, किसने आप लोगों पर जादू डाला? आप लोगों को तो सुस्पष्ट रूप से यह दिखलाया गया कि ईसा मसीह क्रूस पर आरोपित किए गए थे। संत पिता फ्रांसिस ने कहा कि आज भी बहुत से लोग हैं जो जीवित ईश्वर की खोज करने के बदले अपने लिए धार्मिक सुरक्षा की खोज करते हैं, जिनके अनुरूप वे धार्मिक क्रियाकलापों और संहिता में अधिक ध्यान देते हैं, जबकि उन्हें पूरी तरह से ईश्वरीय प्रेम का आलिंगन करने की आवश्यकता है। यही कारण है कि संत पौलुस गलातियों को जीवन के आधार ईश्वर की ओर लौटने को कहते हैं, जो क्रूसित यीशु में हमें जीवन देते हैं। संत पिता ने जोर देते हुए कहा कि हम ईश्वर की ओर लौटे, न कि ईश्वर की निश्चितता प्रदान करने वाली चीज़ों की ओर।
धर्म गुरुओं द्वारा कोप 26 में जलवायु न्याय पर कार्रवाई का आग्रह। पांच महाद्वीपों के नेताओं ने सेक्रेड पीपल सेक्रेड हार्ट नामक एक याचिका पर हस्ताक्षर किए हैं, जिनमें जलवायु और कोविड 19 संकट के लिए संयुक्त प्रतिक्रिया का आग्रह है। जैसे जैसे कोप 26 नज़दीक आ रहा है, दुनिया भर में धार्मिक संगठन कोविड 19 संकट के आलोक में जलवायु परिवर्तन के खिलाफ साहसिक कार्रवाई के लिए अपने आह्वान को तेज कर रहे हैं। 31 अक्टूबर से 12 नवंबर तक स्कॉटलैंड के ग्लासगो शहर में आयोजित होने वाले संयुक्त राष्ट्र शिखर सम्मेलन से पहले पांच महाद्वीपों के सैकड़ों धर्मगुरुओं ने sacred people sacred heart statement पर हस्ताक्षर किए हैं, जिनमें जलवायु और कोविड 19 संकट के लिए एक संयुक्त प्रतिक्रिया का आग्रह किया गया है। याचिका अंतर्धार्मिक जलवायु और पर्यावरण आंदोलन ग्रीन फेथ द्वारा प्रायोजित है और इसके हस्ताक्षरकर्ताओं में कैथोलिक और क्रिस्तीय नेता शामिल हैं। फ्रांसीसी नेताओं ने प्रवासियों की दुर्दशा पर प्रकाश डाला। फ्रांसीसी गृह मंत्रालय ने तीन कार्यकर्ताओं से संपर्क करने के लिए एक मध्यस्थ भेजा, जो प्रवासियों के लिए सुरक्षा की मांग करते हुए कैलाइस गिरजाघर में भूख हड़ताल पर है। आने वाले सर्दियों के महीनों के दौरान कैलाइस में आने वाले प्रवासियों और शरण चाहने वालों की स्थिति पर चर्चा करने के लिए फादर फिलिप डेमेस्टर और मानवाधिकार कार्यकर्ता अनास वोगेल और लुडोविक हॉलबिन बुधवार को एक फ्रांसीसी सरकार के दूत के साथ बैठकर चर्चा कर रहे हैं। ठंड के दौरान वे प्रवासी शिविरों को खत्म करने की मांग को लेकर ये तीनों पिछले दो सप्ताह से कैलाइस में संत पियरे कैथोलिक गिरजाघर में भूख हड़ताल पर हैं। संत पिता फ्रांसिस ने बार बार प्रवासियों की देखभाल और सुरक्षा का आह्वान किया है, क्योंकि वे अक्सर बेहतर जीवन की तलाश में खतरनाक यात्राएं करते हैं और उनके साथ अमानवीय व्यवहार किया जाता है। उन्होंने रविवार को इस तरह की आखिरी अपील करते हुए अंतर्राष्ट्रीय समुदाय से अपने वादों को निभाने और आगे बढ़ने वाले कमजोर लोगों को जीवन और सम्मान की रक्षा के लिए दीर्घकालीन समाधान खोजने की अपील की थी। बांग्लादेश के शरणार्थी शिविर पर हमले में सात लोगों की मौत। बांग्लादेश म्यांमार की सीमा पर रोहिंग्या शरणार्थी शिविरों में दहशत का माहौल बढ़ता जा रहा है। 22 अक्टूबर को कॉक्स बाजार शहर के पास बलुखली शिविर में इस्लामिक मदरसे पर हमले में सात लोग मारे गए और कम से कम 20 लोग घायल हो गए हैं। 29 सितंबर को कॉक्स बाजार में एक जातीय समुदाय के नेता, मानवाधिकार रक्षक और Arakan Rohingya Society for Peace and Human Rights के संस्थापक मोहिब उल्लाह की हत्या के बाद शरणार्थी शिविरों में तनाव बढ़ रहा है।
आराकान रोहिंग्या साल्वेशन आर्मी के कार्यकर्ता रोहिंग्या मिलिशिया जो म्यांमार सेना से लड़ती है, हालांकि हत्या में शामिल होने से इनकार करती है और असली अपराधियों को खोजने के लिए जांच की मांग करती है। नवीनतम गोलाबारी के कारणों की जांच कर रही पुलिस ने बताया कि शिविरों में जहां 9 लाख से अधिक शरणार्थी रहते हैं, सुरक्षा को मजबूत किया गया है। कारितास बांग्लादेश और यूएनएचसीआर द्वारा प्रचारित विभिन्न सामाजिक सहायता कार्यक्रमों में शरणार्थियों को सभ्य जीवन स्थितियों की ओर ले जाने के लिए बढ़ावा दिया गया है। तख्ता पलट के बाद प्रदर्शनकारियों ने सेना को चुनौती दी। सूडान के प्रधानमंत्री और उनके कैबिनेट सदस्यों को अज्ञात स्थान पर रखा गया है, जबकि देश के प्रमुख शहरों में जनजीवन ठप हो गया है। यह सोमवार को एक सैन्य तख्तापलट के बाद हुआ, जिसमें सेना और प्रदर्शनकारियों के बीच संघर्ष में कम से कम सात लोग मारे गए हैं। सूडान में सैन्य तख्तापलट के कारण हिंसा के बाद जीवन ठहर सा गया है। सूचना मंत्रालय जो अभी भी स्थिति पर टिप्पणी कर रहा है, उसने कहा कि प्रधानमंत्री अब्दुल्ला हमदोक और उनके कैबिनेट मंत्री गायब हैं। दुकान बंद है, लाउड स्पीकरों में धरना प्रदर्शन का आह्वान किया जा रहा है। रास्ते सैनिक के द्वारा अथवा प्रदर्शनकारियों के द्वारा लगाए गए बैरिकेडों से बंद किए गए हैं। बैंक और रुपए मशीनें बंद है और मोबाइल फ़ोन ऐप, जिनका व्यापक रूप से धन हस्तांतरण के लिए उपयोग किया जाता है, पहुंच से बाहर है। स्वास्थ्य मंत्रालय के एक अधिकारी ने कहा कि सोमवार को प्रदर्शनकारियों और सुरक्षा बलों के बीच झड़पों में सात लोग मारे गए थे, जब सैनिकों ने प्रधानमंत्री एवं कैबिनेट के अन्य नागरिकों को गिरफ्तार किया था। म्यांमार के कैथोलिकों से अपने देश के लिए आवाज़ उठाने की अपील। म्यांमार के कैथोलिक धर्माध्यक्षीय सम्मेलन के अध्यक्ष कार्डिनल चार्ल्स बो ने मिशन रविवार को विश्वासियों से आह्वान किया कि वे इस चुनौतीपूर्ण समय में अपने देश के लिए आवाज़ बने। उन्होंने इस बात पर गौर किया कि हर प्रकार के अंधेरे में कलीसिया आशा की ज्योति बनी है। यांगून के कार्डिनल ने म्यांमार के कैथोलिकों से आग्रह किया कि वे बुराई के खिलाफ घृणा से नहीं बल्कि प्रेम से आवाज़ उठाएं, जो उनके देश को तबाह कर रही है। उन्होंने यह आग्रह 24 अक्टूबर मिशन रविवार को मिस्सा के दौरान किया। पोप फ्रांसिस द्वारा इस साल के लिए चुनी गई विषय वस्तु, हमने जो देखा और सुना है उसके विषय में नहीं बोलना हमारे लिए संभव नहीं, उस पर चिंतन करते हुए उन्होंने कहा कि यह देश में बोलने के लिए चुनौतीपूर्ण समय है, जहां एक फरवरी को तख्तापलट के नौ महीने बाद भी सेना द्वारा क्रूर दमन का सिलसिला जारी है। मध्य प्रदेश के कैथोलिक स्कूल में हिंदू मूर्ति स्थापित करने का आदेश। दक्षिणपंथी हिंदू कार्यकर्ता ने 25 अक्टूबर को मध्य भारतीय राज्य मध्य प्रदेश राज्य के कैथोलिक स्कूल के परिसर में ज्ञान की देवी सरस्वती की मूर्ति स्थापित करने के लिए 15 दिनों का अल्टीमेटम दिया। विश्व हिंदू परिषद और बजरंग दल के 30 सदस्यीय प्रतिमंडल ने सतना जिला मुख्यालय में Christ Jyoti senior secondary school के प्रबंधक फादर ऑगस्टिन चित्तुपरम्बिल से मुलाकात कर एक ज्ञापन के माध्यम से मांग की।
उन्होंने फादर को अपनी मांग पूरी करने या स्कूल के सामने विरोध का सामना करने के लिए पंद्रह दिन का समय दिया। फादर चित्तू परम्बिल ने बताया कि हिंदू कार्यकर्ता हमारे स्कूल में आए और चाहते थे कि हम परिसर में देवी सरस्वती की मूर्ति स्थापित करें। कट्टरपंथियों ने फादर को लिखित रूप से यह बताने के लिए मजबूर किया कि उन्हें उनका ज्ञापन मिला है, जिसे उन्होंने स्कूल के मुख्य द्वार पर स्वीकार किया था। यदि स्कूल उनकी मांगों को पूरा करने में विफल रहता है तो हिंदू कार्यकर्ता वापस आने की चेतावनी के साथ वहां से चले गए। उनका दावा है कि स्कूल उस जगह पर बनाया गया था जहां देवी सरस्वती की मूर्ति मौजूद थी। उन्होंने बताया कि स्कूल उनपचास साल पहले बनाया गया था और अब तक किसी ने भी ऐसा दावा नहीं किया था। कार्डिनल के खिलाफ जांच में साजिश की आशंका। एक संघीय एजेंसी ने मनी लॉन्ड्रिंग के आरोपों में भारत के सिरो मालाबार चर्च के प्रमुख कार्डिनल जॉर्ज अलंचेरी के खिलाफ जांच शुरू की है, जिसे चर्च के एक अधिकारी ने चर्च और उसके नेताओं को कलंकित करने की साजिश का हिस्सा बताया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार के तहत प्रवर्तन निदेशालय, जो वित्तीय अपराधों की जांच करता है, ने चर्च की जमीन की बिक्री के संबंध में कार्डिनल अलंचेरी के लेन देन की जांच शुरू कर दी है, जिसके परिणाम स्वरूप एर्नाकुलम अंगामाली के आर्चडायसिस को वित्तीय नुकसान हुआ था। सीरो मालाबार चर्च के प्रवक्ता फादर अब्राहम ने कहा, इस कार्डिनल की जांच के लिए ईडी का कदम निस्संदेह उसे निशाना बनाना और चर्च की छवि खराब करने का प्रयास है। समलैंगिक विवाह पर भारतीय कानूनी लड़ाई। भारत में चर्च के नेता 30 नवंबर को दिल्ली उच्च न्यायालय में अंतिम सुनवाई के लिए पोस्ट किए गए समलैंगिक विवाहों की मान्यता और पंजीकरण की मांग करने वाली कानूनी दलीलों के एक परिणाम की बेंच को उत्सुकता से सुनेंगे। सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने इस मामले में 25 अक्टूबर को संघीय सरकार की ओर से पेश होते हुए कहा कि विवाह विषमलैंगिक जोड़ों से जुड़ा एक शब्द है। उन्होंने भारतीय कानूनों के तहत समलैंगिक जोड़ों के विवाह के पंजीकरण की मांग करने वाले समलैंगिक जोड़ों द्वारा दायर अपने मामलों की सुनवाई के दौरान अदालत से कहा, जैसा कि कानून कहता है, पुरुष और महिला के बीच विवाह की अनुमति है। आगरा के आर्च बिशप अमेरिटस अल्बर्ट डिसूजा ने बताया कि हम संघीय सरकार के रुख की सराहना करते हैं और उनका स्वागत करते हैं, क्योंकि समलैंगिकता अप्राकृतिक है और चर्च इसे स्वीकार नहीं करता है। महामारी के दौरान मानवीय सेवाओं के लिए बेंगलुरु के पुरोहित को सम्मानित किया गया। बेंगलुरु में एक कैथोलिक पैरिश की महिलाओं ने महामारी की अवधि के दौरान फ्रंटलाइन हीरो होने के लिए अपने पल्ली पुरोहित को सम्मानित किया है। लिंगराजपुरम में डॉन बॉस्को श्राइन के रेक्टर और parish priest Salesian father Aloysius Santiago को 24 अक्टूबर को पेरिश चर्च के एक समारोह में सम्मानित किया गया। महिला आयोग के मार्गदर्शन में पल्ली परिषद और विभिन्न संघों ने पेरिशियन और विभिन्न आमंत्रितों की उपस्थिति में कार्यक्रम का आयोजन किया। मुख्य अतिथि बेंगलोर आर्चडायसिस के vicar general Monsignor C Francis ने कहा कि फादर सेंटियागो ने दया के अपने कार्यों के माध्यम से चर्च पर एक अमिट छाप छोड़ी है, जो राज्य भर के लोगों को राहत सामग्री प्रदान करता है।
महाधर्म प्रांत को ऐसे पुरोहित पर गर्व है जिसने पीड़ित और ज़रूरतमंद पड़ोसियों की देखभाल के लिए अपनी जान जोखिम में डाल दी है। इसी के साथ आज के समाचार समाप्त हुए। अगली बार फिर मुलाकात होगी नई खबरों के साथ। नमस्कार।
Radio Veritas Asia आपके लिए लेकर आए हैं RVA mobile app. RVA mobile app पर हमारे विभिन्न प्रकार के कार्यक्रमों का लाभ लें। हमसे जुड़ें और एशियाई ईसाइयत की आवाज़ का हिस्सा बने। आज ही ऐप स्टोर एवं प्ले स्टोर से RVA मोबाइल ऐप डाउनलोड करें।